आप देखना शुरू कर दिए BPS NEWS और मैं हूं संतोष कुमार पार्थ। आज की ताज़ा खबरों के साथ आपके समक्ष में हूं। पहली खबर, रापसोय थाना क्षेत्र एवं शाहजहांपुर थाना क्षेत्र अवस्थित अल्ट्राटेक सीमेंट फैक्ट्री से सीमेंट का रैक लेकर मालगाड़ी फतुहा की ओर जा रहे थे। इस दौरान islampur फतुहा रेलखंड के दरियामा रेलवे स्टेशन के पास अचानक मालगाड़ी की बोगियां रेलवे पटरी पर से उतर गई। घटना की जानकारी मिलते ही रेलवे विभाग के तमाम अधिकारी हरकत में आ गए। इस रूट से गुजरने वाली गाड़ियों का परिचालन रोक दिया गया और जो भी ट्रेनें आ रहा था जहां तहां रोका गया। शुक्रवार को hilsa कोर्ट के पास शिव मंदिर में प्रेमी जोड़े ने अंतर्जातीय विवाह किया है। इस दौरान लोगों की भीड़ देखने को मिला है। काफ़ी यह चर्चा का विषय hilsa कोर्ट में बना हुआ है। बताया जाता है कि hilsa थाना क्षेत्र के सुल्तानपुर गांव निवासी सीताराम बिंद के पुत्र पवन कुमार अपने ही गांव सुल्तानपुर में गिरिनंदन रविदास के पुत्री बेबी कुमारी के साथ प्रेम किया। प्रेम का परवान इस कदर चढ़ गया कि शुक्रवार को hilsa अधिवक्ता संघ के नोटरी दिलीप कुमार के पास पहुंचे और जहां विधिवत हिंदू रीति रिवाज के अनुसार दोनों ने प्रेम विवाह किया। बताया जाता है कि यह अंतर्जातीय विवाह जो कि काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है। उसके बाद hilsa कोर्ट के पास शिव मंदिर में पहुंचकर लड़के ने लड़की के मांग में सिंदूर भरा है। बताया जाता है कि बेबी कुमारी का विवाह कराने में उसके भाई का अहम योगदान है। hilsa थाना क्षेत्र के गोकुल चक निवासी सुनीता देवी के द्वारा hilsa थाना में एक आवेदन दिया गया था, जिसमें बताया गया है कि उसके पुत्र बिट्टू कुमार hilsa थाना क्षेत्र के कृष्णापुर के पास निजी विद्यालय के हॉस्टल से 8 जुलाई से लापता था, जिसको लेकर काफ़ी खोजबीन किया था। hilsa के रेलवे स्टेशन के पास गुमशुदा बिट्टू कुमार मिला है। hilsa थाना लाया गया है। hilsa थाना के थानाध्यक्ष ने बताया कि hilsa थाना में इस मामले को लेकर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। अब इसे कानूनी प्रक्रिया की जा रही है। शुक्रवार को hilsa थाना क्षेत्र के अकबरपुर गांव में बदमाशों ने एक महिला को मारपीट कर जख्मी कर दिया। जख्मी महिला को इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल hilsa में लाकर भर्ती कराया गया। जख्मी महिला की पहचान hilsa थाना क्षेत्र के अकबरपुर गांव निवासी गौरव कुमार के 28 वर्षीय पत्नी कांति देवी के रूप में की गई। इलाज के दौरान कांति देवी ने बताया कि उसके भतीजे गांव में खड़ा था। इस दौरान कुछ लोग भतीजे को मारपीट कर रहे थे। इस दौरान वह बीच बचाव करने आए तो बदमाशों ने कांति देवी को ही मारपीट कर जख्मी कर दिया। सर के बिहारी रोड में संपत्ति विवाद को लेकर हुई मारपीट में एक व्यक्ति जख्मी हो गया। जख्मी व्यक्ति को इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल hilsa में लाकर भर्ती कराया गया। जख्मी व्यक्ति की पहचान hilsa सर के बिहारी रोड निवासी राजेंद्र रविदास के लगभग 60 वर्षीय पुत्र रंजीत रविदास के रूप में किया गया। रंजीत शुक्रवार को hilsa व्यवहार न्यायालय के अपर मुख्य न्यायाधीश दिलीप कुमार राय का तबादला जमुई जिला के व्यवहार न्यायालय में हो गया। वैसे में शुक्रवार को hilsa व्यवहार न्यायालय कैंपस में एक विदाई समारोह किया गया। इस दौरान न्यायाधीशों एवं कर्मियों ने विदाई देने का काम किया। इस मौके पर hilsa व्यवहार न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अजीत कुमार सिंह, न्यायाधीश दीपक कुमार यादव, न्यायाधीश अरविंद कुमार, न्यायाधीश अमित कुमार, न्यायाधीश देवप्रिय कुमार, न्यायाधीश अभिजीत राय समेत कर्मीगण ने अपने अपने तरीके से उपहार देकर उन्हें विदाई देने का काम किया है। hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार संभावित बाढ़ को देखते हुए ekangar प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न नदियां एवं पुल का निरीक्षण करने का काम किया है। शुक्रवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी करते हुए एसडीओ प्रवीण कुमार ने बताया कि संभावित बाढ़ को लेकर अनुमंडल प्रशासन अलर्ट मोड में है। वास्तव में ekangar प्रखंड क्षेत्र में क्रियान्वित पांच चेक डंपों का भी निरीक्षण किया गया है। इस दौरान कार्यपालक अभियंता को गुणवत्तापूर्ण कार्य करने के लिए निर्देशित किया गया। नरनौसा प्रखंड क्षेत्र के कैला पंचायत के वार्ड संख्या सात में एक पखवाड़े से नल जल योजना का मोटर खराब है, जिसके कारण लोगों को पानी के लिए परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। पंचायत के उप मुखिया जितेंद्र प्रसाद ने बताया कि नल जल योजना का समरसेबल मोटर और स्टार्टर जल गया है, जिसके कारण पानी की सप्लाई ठप है। स्थानीय पदाधिकारी को इसकी सूचना दिया गया है, लेकिन अब तक कोई भी पदाधिकारी इसकी जानकारी लेने के लिए नहीं पहुंचे हैं।